असलाम अलेकुम मैं नेम इस मुक्सित अजीज और वेलकम यू तो गोहर पॉब्लिशर्स आवर मोटो इस रीडिफाइनिंग जोग्रफी ऑफ एड्यूकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सिस फॉर कंसेप्ट्चुल लेर्निग और तुड़े आइम गोहर मैथमेटिक्स फॉर क्लास फाइव इसकी हम प्रैक्टिस करते हैं एक्सराइज 5.1 से जिसमें तमाम कनवर्जन हम कवर कर लेंगे question number 1 convert the following kilometers into meters एक एक part करते जाते हैं 2.5 kilometers को आपने meters में convert करना है तो kilometer से जब meter में जाते हैं तो thousand से multiply कर लेते हैं 2.5 multiply by thousand और multiply करेंगे तो ये right side पे decimal move कर जाएगा 3 places तो 2, 5 यहां से move किया 5, 1 place, 2 place and 3 place तो ये आपके पास आ गया 2500 meters, kilometer से हमने meter में इसकी conversion कर दी अब अगर meter से kilometer में जाना है तो हम divide करेंगे thousand से 175 meter into kilometer कितना बनेगा तो 175 divided by thousand अब यहां पे जब divide करते हैं तो यहां पे decimal place होगी इसको हम 175.0 भी लिख सकते हैं उससे को फरक नहीं पड़ेगा तो decimal place 3 digits इस तरफ move कर जाएगी left side पे decimal place left side पे 3 digits move करेगा तो हम लिखेंगे 0.175 km यह आपके पास kilometer में answer आ गया 1,2,3 3 digits आपने decimal को left side पे move कर दिया यह आप पिछले chapters में कर चुके हैं thousand से division और thousand से multiplication decimal point आ गया और पिछे left और right पे किस तरह मूब करता है then question number three millimeters into centimeter 1 centimeter में 10 millimeters होते हैं तो millimeter से centimeter हम छोटे से बड़े unit में जा रहे हैं तो हम divide करेंगे 80 millimeter into centimeter तो 1 centimeter में 10 millimeter होते हैं तो 880 divided by 10 gives you 00 से तो 8 centimeter आपके पास answer आ गया यह उन्होंने आपको millimeter से यह आपने ध्यान रखना है कि millimeter से centimeter का है millimeter सबसे चोटा unit है यहाँ पर centimeter थोड़ा उससे बड़ा unit है तो यहाँ पर division होगी अब meters into centimeters तो meter बड़ा unit है centimeter छोटा तो इसको हम multiply करेंगे hundred से क्यूंके one meter में hundred centimeter होते हैं इनको आप hundred से multiply करेंगे next question centimeter into meter इसको आप divide करेंगे hundred से क्यूंके one meter में hundred centimeter होते हैं और हमने centimeter से meter में convert करना है तो हम इसको divide करेंगे इन तमाम questions को then centimeter से हमने millimeter में जाना है centimeter से millimeter में यानि बड़े से चोटे unit में जाने के लिए हम multiply करेंगे 10 से क्यूंके एक centimeter में 10 millimeter present होते हैं तो 105,1.05 centimeter multiply by 10 gives you 10.5 millimeter क्यूंके ये एक decimal place right पे move कर जाएगा तो ये आपके पास इसका answer होगा आपने तमाम questions के solve करना है और answer key book से match कर लेना है कि आपके answer ठीक हैं या नहीं उमीद है ये topic आपको समझ आ गया होगा आप मुलाकात होगी नेक्स वीडियो में नेक्स टॉपिक के साथ अब तक अपना ख्याल लखिएगा अलाहाफूश्य झाल